नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel MARKET MOVER पे। जी हाँ, आपने सही सुना है, आज फिर से केमिकल शेयर में बताने वाला हूँ और ये मेरी पहली रिव्यू नहीं है। मैंने पहले ही स्टॉक के बारे में आपसे आ, डिस्कस किया था और आपको कहा था कि हाल ही की लिस्टिंग एक CHEMICAL COMPANY जो, जो इनका सेगमेंट बहुत डिफरेंट है और 17 प्लस से ज़्यादा कंपनीज पे, कंट्रीज़ पे ये अपना माल और अपना प्रोडक्ट बेचती है, प्रेजेंस है और कंपनी ने अच्छी मोमेंटम भी दिखाई है सिंस फ्रॉम द आईपीओ। इसका जो आईपीओ आया था, इस आईपीओ पे लगभग 80, जी हाँ 80 गुना, 80 टाइम सब्सक्रिप्शन आया था। स्टॉक पे लिस्टिंग गेन भी अच्छी मिली थी। और देखिए 2020 के जुलाई पे ये स्टॉक स्टॉक मार्केट पे लिस्ट होती है सेवन, सेवन हंड्रेड पे और स्टॉक का प्राइस कहाँ से कहाँ पहुँचता है, लगभग आप मान सकते हैं 1000 से ऊपर चला जाता है। स्टॉक पे जो तेज़ी रहती है 1000 की रहती है और 1000 को क्रॉस करके स्टॉक ट्रेड कर रहा। मैं आपको इस स्टॉक के बारे में बताया था जब ये स्टॉक अपने सपोर्ट लेवल पे था। मैंने लगभग एक महीने पहले इस पे वीडियो बनाया था और कंपनी के बारे में बताया था। आपने नाम भी नहीं सुना होगा इस स्टॉक का, ये मेरी गारंटी है। बहुत कम लोग जानते होंगे, अगर आपने आईपीओ अप्लाई किया होगा तभी स्टॉक के बारे में जानते होंगे। मैंने कल शाम को आपको केमकॉन स्पेशलिटी केमिकल्स का अपडेट किया था। इससे पहले दिन मैंने हैप्पीएस्ट माइंड टेक, टेक का रिव्यू किया था और सभी स्टॉक्स पे तेज़ी देखने को मिली। वो अलग बात है सभी स्टॉक्स तेज़ हो रहे हैं, बट इस चीज़ को ये ना सोचिएगा कि मैं जो रिव्यू कर रहा हूँ उन स्टॉक्स पे तेज़ी आ रही है तो उस पर सारा पैसा लगा के और प्रॉफिट कमाऊँ, ये चीज़ ना कीजिएगा। इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा। टेक्निकली और न्यूज़ के बेस पे जो जिस स्टॉक पे तेज़ी आने वाली रहती है उस पे मैं आपको पहले ही बताता हूँ। देखिए ये स्टॉक इस रेंज को बहुत बार प्ले कर रहा था बट इससे ऊपर नहीं निकल पा रहा था। जिस दिन ये स्टॉक ऊपर निकला एक बहुत ही ज़बरदस्त रैली आपको देखने को मिली। तब देखिए स्टॉक पे यहाँ पे बनना नहीं चाहिए, आपको स्टॉक में करेक्शन आने देना चाहिए, हेल्दी करेक्शन जो कि आया और यहाँ पे इस स्टॉक ने सपोर्ट लिया और तब मैंने इस पे वीडियो बनाया था। आज इस स्टॉक ने इस लेवल को क्रॉस किया है, डेफिनेटली ये अब इसका सपोर्ट जोन बन जाएगा और स्टॉक पे और एक तेज़ी आपको फर्दर दिखाई देगी। देखिए वीडियो में साउंड के रिगार्डिंग अगर किसी को भी कोई प्रॉब्लम हो तो ज़रूर हमें कमेंट कीजिएगा। मैं बात कर रहा हूँ रोसरी बायोटेक लिमिटेड के बारे में। कंपनी का बहुत बढ़िया सेटअप है केमिकल इंडस्ट्री में और बहुत सेक्टर को ये अपनी केमिकल्स प्रोवाइड करवाती है। टेक्सटाइल को, फूड चेन को, एनिमल्स फीड जो बनाती है उन सभी कंपनीज़ को, पेन पेपर्स इंक्स बनाने वाली कंपनीज़ को, इन सभी कंपनीज़ को ये माल सप्लाई करती है। इसकी डिटेल्स और भी बहुत ज़्यादा है। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेटअप बहुत तगड़ा है। मैं आपको थोड़ा सा इनका एक झलक दिखाऊंगा कि इनके कस्टमर बेस को और कंपनी का एक अच्छा स्ट्रेंथ और कैपेबिलिटी क्या-क्या।
प्रोडक्ट है इनके पास, कोर बिजनेस है और focus on green sustainable products बनाने पे फोकस कर रही है। Experience and technical powers of the promoter senior management, flexible manufacturing setup और ये देखिए strong global network present across 17 countries. सच सोच के देखिएगा, इनके कस्टमर की लिस्ट देखिएगा तो आपको बहुत मज़ा आएगा। बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है। ये देखिए, ये देख रहे हैं ना, आपने इन सभी कंपनीज के बारे में सुना होगा। अमेजोन पे इनका माल बिकता, बॉच और टाटा टाटा स्टील, वेंकीज का नाम आपने सुना होगा, स्विगी का नाम सुना होगा, रेमंड का नाम सुना होगा, पैनासोनिक और ये देखिए नॉबटेल होटल्स वगैरह में। तो कंपनी काफ़ी धाकड़ है और लिस्टिंग के बाद से स्टॉक चल रहा है। एक बार इसके फंडामेंटल्स चेक कीजिए। स्टॉक पे अभी नहीं बनना है, इस चीज़ को ध्यान देना है। अभी मैं रिव्यू ज़रूर कर रहा हूँ, इस स्टॉक को आपके सामने प्रेजेंट ज़रूर कर रहा हूँ। मैं लेवल्स आपके साथ डिस्कस करूँगा। 5400 करोड़ का मार्केट कैप है, रिटर्न ऑन कैपिटल बहुत तगड़ा है, प्रमोटर्स होल्डिंग भी तगड़ी है और स्टॉक का फेस वैल्यू है और कंपनी पूरी तरीके से डेट फ्री है। ये एक बहुत बड़ा पहलू होता है किसी भी स्टॉक के लिए। प्रॉफिट जनरेट करके उस कंपनी का ईपीएस में ग्रोथ लाने के लिए आपकी कंपनी अगर डेट फ्री है तो बहुत मज़ा आएगा। देखिए कंपनी का प्रॉफिट देखिए 14 करोड़, 18 करोड़, आ, फिर बीच में थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हुई थी आपको पता है, फिर 21 करोड़ और ये देखिए दिसंबर क्वार्टर में 22 करोड़ की प्रॉफिट इन्होंने यहाँ पे पोस्ट किया। तो कंपनी का ओवरऑल जो सीन बैठ रहा वो हमेशा प्रॉफिट पे रह रही है। 2019 और 2020 में अगर मैं कंपेयर करूं तो आप देख पाएंगे स्क्रीन पे कि 46 करोड़ की प्रॉफिट 2020 में चौंसठ करोड़ की हो चुकी है और अब जो नेक्स्ट ईयर आ रहा है 2021 का, वहाँ पे ऑलमोस्ट 73 करोड़ की प्रॉफिट हो चुकी है और आगे और भी होगा। कंपनी एकदम हाल ही की लिस्टिंग है, इसीलिए मैं बार-बार आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। देखिए फंडामेंटल्स भी अच्छे हैं, कंपनी डेट फ्री है, ओवरऑल प्रॉफिट जो जनरेट कर रही है वो कंटिन्यूअसली प्रॉफिट को जनरेट करती जा रही है। प्रमोटर्स की होल्डिंग है, एफ I eyes माल खरीद के रखे हैं, डी I eyes माल खरीद के रखे हैं और पब्लिक होल्डिंग तो है ही। प्रमोटर्स के शेयर में कोई गिरवी रखा हुआ नहीं है। अभी डेटा बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, ये चीज़ आपको समझना होगा। आ, मैं बात कर रहा हूँ तो लेवल्स की, तो देखिए स्टॉक पे जो तेज़ी आई है, ये तेज़ी कितनी कंटिन्यू होगी ऊपर तक ये तो कहना काफ़ी मुश्किल है, बट अगर करेक्शन आया तो डेफिनेटली इस स्टॉक पे फिर से एक बार आपको 1000 के आसपास में सपोर्ट लेता दिखेगा ये शेयर। देखिए स्टॉक में आज मोमेंटम थी लगभग, आप यहाँ पे मान सकते हैं कि 1140 का लेवल टेस्ट किया है इस स्टॉक ने। बहुत ज़बरदस्त तेज़ी आई है और तेज़ी के बाद इसमें करेक्शन आया है और दिन के एकदम निचले स्तर पे जाके क्लोजिंग हुई है। तो स्टॉक पे करेक्शन हेल्दी हो चुका है यहाँ से भी, ये जो हाई बना है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट लेवल होगा 1000 का और 1000 के नीचे 990 का। अगर ये स्टॉक 990 के नीचे क्लोजिंग करता तो फिर आपको नीचे थोड़ा सा और करेक्शन देखने को मिलेगा।
और उसके उसी समय आपको स्टॉक पे एंट्री करना है। अगर 990 के आसपास में मिले तो एक चांस लिया जा सकता है विथ स्टॉप लॉस ऑफ 970 या 965, इतने के आसपास में आप स्टॉप लॉस मेंटेन करके प्ले कर सकते हैं और नीचे जितना मिले एवरेज आउट कर सकते हैं। कंपनी बहुत धाकड़ है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस कर रही है। ये मैं खुद की <laughs> स्टडी एनालिसिस रिसर्च जो भी बोलिए वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट होगी कि हमारे कहने पे ही सिर्फ आप अपने पैसे ना लगाएं, फिर क्या होगा ना आ, कि वो वही बात हो जाएगी कि सिर्फ आपने देखा, ऑब्जर्वेशन किया, लेकिन अपनी खुद की एनालिसिस नहीं किए। आप बहुत सारे डिफरेंट प्लेटफॉर्म से वीडियोस देखते होंगे, यूट्यूब में 365 इवन मोर देन 365 चैनल्स हैं, उसमें से अगर आप एक आधा दो चार चैनल्स को सब्सक्राइब करके रखें, डेफिनेटली वो आपकी मर्जी है, और आप वहाँ से अपडेट लेते हैं तो आपके पास शेयर्स के भंडा भंडार लग, भंडारा लग जाएगा। सभी जगहों पे डिफरेंट डिफरेंट शेयर्स के बारे में डिटेल्स बताई जाती है, सबकी अपनी स्टडी एनालिसिस है जो आपके साथ शेयर की जाती है। मैं किसी पे नहीं जा रहा हूँ, लेकिन आपको उन उन सभी में से आपको खुद का सिलेक्शन करना होगा। और वही मैं कहता हूँ कि आपको खुद के स्टडी एनालिसिस ज़रूर कीजिएगा, और नहीं हो अगर आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं तो आप उनसे कंसल्ट कीजिएगा, तभी स्टॉक पे बनिएगा। मुझे ऐसा लगता है रोसरी बायोटेक यहाँ से भी अच्छा चलने का चांसेस रखता है, तो डेफिनेटली अगर आप इन्वेस्टमेंट पे जा रहे हैं तो इस स्टॉक को एक छोटा सा जगह अपने पोर्टफोलियो पे दे के रखिए, अच्छी ग्रोथ कर सकती है कंपनी, ऐसा मुझे लगता। आपको क्या लगता हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिएगा। और <laughs> मैंने एक चीज़ आपको नहीं दिखाया, देखिए मैंने वो डिटेल्स भी निकाल के रखी है, आप भी अगर डिटेल्स पाना चाहते हैं तो एक वेबसाइट है चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम, यहाँ पे आपको I P Os के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स में इंफॉर्मेशन मिलती है। देखिए ये जो I P O आया था ना, तब इसकी सब्सक्रिप्शन देखिए 79, मतलब 80 टाइम्स ये ये I P O subscribe हुआ था। और यहाँ पे जो लिस्टिंग हुई थी, लिस्टिंग भी बहुत बहुत ही ज़बरदस्त लिस्टिंग हुआ था। आईपीओ का प्राइस था फोर सेवन फोर ट्वेंटी फाइव का, और स्टॉक लिस्ट कहाँ पे होता है 600 के आसपास में। तो आप मान के चलिए कि लगभग आप मान के चलिए कि 40% से भी ज़्यादा का प्रीमियम गेन इस स्टॉक पे मिला था, ठीक है। तो ये एक अच्छी क्वालिटी का निशान निशानी होता कि आईपीओज के टाइम से इस कंपनी ने आपको पैसे बना के दिया, ठीक है ना। तो कंपनी बहुत धाकड़ है, याद रखिएगा। रोसरी बायोटेक फिर से मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ज़रूर देखिए। लॉन्ग टर्म के लिए हर गिरावट पे एक आधा स्टॉक इन्वेस्टमेंट पर्पस पे, शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग की इसमें बिल्कुल जगह नहीं है, इसलिए ट्रेडिंग ना कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। डिस्क्लेमर के तौर पे यही कहूँगा कि खुद की स्टडी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद स्टॉक पे बनिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। हमारे पिछले पिछले वीडियोस पे बहुत सारे कमेंट्स थे, सभी को दिल से शुक्रिया कहना चाहूँगा कि आपने हमें इतना प्यार दिया।
हमारा एक दूसरा चैनल है शेयर मार्केट अपडेट के नाम से, बहुत सारे लोग जुड़ रहे हैं, आप भी जाके जुड़िए। वहाँ पे टीवी चैनल्स के जो डिस्कशंस होती हैं उसे मैं क्लिप के तौर पे आपके पास प्रेजेंट कर रहा हूँ, काफ़ी इंफॉर्मेटिव है। देखिए हमारा दूसरा चैनल है जहाँ पे आपको वीडियोस मिलेगी। देखिए ये भसीन जी के दो भरोसेमंद शेयर्स को मैंने डाला, मात्र एक मिनट का आपका टाइम लेगा, आपको काफ़ी ज़बरदस्त अपडेट मिलेगी। बीपीसीएल के रिगार्डिंग एचपीसीएल पे जो जीएसटी को लेकर इंफॉर्मेशन कही गई थी उस पर डिस्कशन हुआ है, वो डिस्कशन मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाया है। 775 का एसबीआई का टारगेट वाली वीडियो जो अपडेट थी वो मैंने, तो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलने वाला है आपको। तो ज़रूर जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोज़ को देखिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा इस वीडियो के। ठीक है, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.